सो, इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि Normal Distribution कैसे चेक की जाती है या चीज़ों को नॉर्मल कैसे देखा जाता है। अगर कोई चीज़ नॉर्मल है तो that's good, अगर नहीं है तो उसको नॉर्मल कैसे बनाना है। सो, सबसे पहले तो there are type of test जो हम अप्लाई करके Normal Distribution चेक कर सकते हैं। Let's look into it. यहाँ पे ये पास हमारे Normal Distribution है, इसको कैसे हम देखेंगे? मैंने सारी की सारी लाइब्रेरीज पिछले लेक्चर में यहाँ पे इंपोर्ट कर ली हैं, तो मैं दोबारा से इंपोर्ट नहीं करूँगा, मैं सिर्फ आपको दिखाऊंगा कि डेटा नॉर्मल है कि नहीं है। ठीक है, उसके लिए आपको पहला काम ये करना होगा कि आपको डेटा को देखना होगा। जैसे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ये वाला टाइटैनिक का डेटा लोड किया हुआ है, so you can do and find out the previous lecture, और उसमें आप देख सकते हैं कैसे मैंने इसको लोड किया। अब Normal Distribution जब हम चेक करते हैं तो हम न्यूमेरिक डेटा की चेक करते हैं, और न्यूमेरिक डेटा की Normal Distribution को चेक करने के लिए देयर आर मैनी वेज, जिसमें से एक तरीका है ग्राफिकल मेथड। ग्राफिकल मेथड हमें कैसे बताता है? फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे S N S dot histogram अगर बनाता हूँ, हिस्ट प्लॉट जिसे हम बोलते हैं, तो हम किसी भी एक Normal Distribution वाले का चेक कर सकते हैं कि डेटा नॉर्मल है कि नहीं। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, comma K D E is equal to true कर लेते हैं यहाँ पे। सो ये हमारे पास एक हमने एनालिसिस यहाँ पे रन किया ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के लिए, और ये ग्राफ हमें बता रहा है कि डेटा माइट बी नॉर्मल, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मसला आ रहा है। एज जो डेटा है स्टार्ट में हमारे पास एक वैल्यू इस तरीके से ऊपर जा रही है, लेकिन ऑन दी अदर साइड हमें कन्फ्यूजन है कि ये नॉर्मल है कि नहीं। इसको फर्दर अगर हम ह्यू के अंदर कन्वर्ट करें so then we can have an idea कि ये डेटा नॉर्मल है कि नहीं। से फॉर एग्जांपल मैं एज के बाद हु की बेस पे इसे चेक कर लेता हूँ। सो ये हमारे पास इस तरीके से वैल्यूज़ आ गई हैं। सो, हो सकता है कि डेटा नॉर्मल है, लेकिन based on the man, women and child हमारे पास डेटा रिजल्ट डिफरेंट आ रहे हों। सो ग्राफिकल मेथड हमें कोई अच्छी चीज़ नहीं बता रहा, बेल कर्व बन रही है लेकिन नहीं भी बन रही। What, what we can do now, we can actually check using coding, और उसके लिए टेस्ट है Shapiro-Wilk test of normal distribution. इसको हम गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं, गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन। और इसके लिए जो हमारे पास टेस्ट है ऑब्वियसली स्टैट से हम लगाएंगे, तो इसका जो, अ, नल हाइपोथेसिस है पहले वो बनाते हैं। मैं यहाँ पे बल्कि इसको मैं मार्कडाउन के अंदर कन्वर्ट कर लेता हूँ। सो नल हाइपोथेसिस हमारा है जी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है डेटा, ठीक है, और दूसरा हमारे पास है अल्टरनेट, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। ये क्या होगा, वो पहले वाले का उल्ट होगा कि डेटा हमारा नॉर्मल नहीं है। सो लेट्स सी, हम यहाँ पे shapiro-wilk test लगाते हैं और उसके लिए हम क्या करेंगे, हम अपना जो डेटा है उसे लेके आते हैं। से फॉर एग्जांपल हमारा जो डेटा है डी एफ है ऑब्वियसली, तो मैं यहाँ पे stats dot Shapiro इसको लगाता हूँ और यहाँ पे डी एफ एज के ऊपर लगा देता हूँ डायरेक्ट ही, ठीक है। सो ये मेरे पास दो रिजल्ट्स आ गए हैं। जो statistics है मेरे पास आई है नैन, क्योंकि हमारे पास नल वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं इसके अंदर, और ये मेरे पास पी वैल्यू आई है जो हमें बता रही है 1.0 आपका पी वैल्यू है। सो दिस इज़ शोइंग कि आपका डेटा जो है वो नॉर्मल नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो, अ, सॉरी डेटा जो है वो आपका नॉर्मल है क्योंकि आपके पास 1.0 वैल्यू आ रही है पी की। अगर मैं इसी को फेयर पे लगाऊं, लेट्स सी, मैं यहीं पे फेयर पे इसको लगाता हूँ, फेयर जो है हमें काफ़ी ज़्यादा वैल्यू दे रहा है और उसका डेटा वो बता रहा है कि नॉर्मल नहीं है। सो लेट्स सी, मैं आपको दो चीज़ें यहाँ पे दिखा देता हूँ। पहली चीज़ ये है कि जब आपने एच नॉट बनाना है, इसका मतलब है नल हाइपोथेसिस के डेटा आपका नॉर्मल है। एच वन होगा data is not normally distributed. इसकी विजुअल एग्जांपल अभी आपको दिखाने लगा हूँ। पहली चीज़, जैसे मैंने shapiro-wilk test लगा, लगाया तो पहला मेरे पास वैल्यू आई statistics की, स्टैटिस्टिक कॉमा, दूसरी वैल्यू आई मेरे पास पी वैल्यू, या पी लिख देता हूँ। तो ये दो वैल्यूज मेरे पास आई, ठीक है। अब मैं प्रिंट कर सकता हूँ सेपरेट रिजल्ट्स, प्रिंट रिजल्ट्स, और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ प्रिंट, इसके अंदर एफ स्ट्रिंग यूज़ करके मैं अपनी वैल्यूज़ को अपनी मर्जी से लिख सकता हूँ, ठीक है। द स्टेट, बल्कि यहाँ पे हम एक इफ फॉर हम लूप लगा लेते हैं, इफ एल्स कंडीशन लगा देते हैं, यूजिंग इफ एल्स। अच्छा, उसके लिए हम क्या करेंगे, बेसिकली हम अल्फा की वैल्यू जो हमने पी की वैल्यू आपको बताई थी, इसकी बेस पे सारे के सारा एनालिसिस जो है हम कर लेते हैं। यहाँ पे चेक करें कि जब हम पी की वैल्यू ग्रेटर देन 0.05 देखते हैं, प्रिंट कर दें आप पी की वैल्यू इतनी है, ठीक है, sample looks Gaussian, fail to reject H naught, sample looks Gaussian slash normally distributed, ठीक है, fail to reject H naught, right. और हम एल्स कंडीशन भी यहीं पे बना देते हैं, एल्स प्रिंट पी वैल्यू, अगर आपकी पी वैल्यू जो है वो इससे डिफरेंट कंडीशन में होगी तो आप प्रिंट कर देंगे कि sample doesn't look, does not look Gaussian और नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, रिजेक्ट एच नॉट। अब ये दो चीज़ें मैंने लिखी, मैं इसको सिर्फ रन करूंगा, ये मुझे बता देगा क्योंकि पी की वैल्यू एक है विच इज ग्रेटर देन 0.05, तो उसकी बेस पे सैंपल लुक गॉशियन या नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। अब इसी एक इफ एल्स कंडीशन को अगर मैं कॉपी करूं तो मुझे डायरेक्टली इसी को इसके नीचे मैं लगा देता हूं और यहाँ पे हम यही वाली कॉपी कर लेते हैं चीज़ें, इक्वल टू लें जनाब, इसी एक टेस्ट ने मुझे बता देना पी की वैल्यू इतनी लेस है, इस वजह से sample does not look Gaussian not normal distributed, reject H naught. अब इसको चेक करने के लिए मैं यहाँ पे S N S dot hist plot, इसी के अंदर जो है फेयर के ऊपर बनाते हैं, फेयर का, ठीक है, ह्यू वगैरह को रहने देते हैं, एंड हियर यू गो, आप खुद देख लें कि ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है ही नहीं है। सो इस वजह से पी की वैल्यू हमारी बहुत ही लेस है, जिसकी मतलब ये है कि एच नॉट को हम रिजेक्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे अगर आप चेक करें सैंपल लुक्स गॉशियन, अगर मैं ह्यू को भी यहाँ पे रिमूव कर दूँ like this, so you can have an idea कि आपका सैंपल जो है वो गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशन में फॉल कर रहा है यहाँ पे, ठीक है जी। सो इतना सा shapiro-wilk test का जो है वो आपका, अ, डिफरेंस जो है आपके सामने है। सो shapiro-wilk test हमें क्या बताता है? shapiro-wilk test हमें यही बताता है कि आपका डेटा जो है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब shapiro-wilk test के अलावा एक और था जिसको हम कोल्मोग्रोव स्मिरनॉफ टेस्ट बोलते हैं, वो भी आप लगा के देख सकते हैं। सिंपली इसी तरीके से आपने पी वैल्यू को मद्देनजर रखना है और आप इसको लगा के चेक कर लेंगे। So that is your assignment कि आपने कोल्मोग्रोव स्मिरनॉफ टेस्ट लगाना है और डेटा को चेक करना है कि वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं है। क्योंकि हमारे पास यहाँ पे एज का कॉलम नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो इस वजह से हम चेक करेंगे कि एज किस तरीके से हमारे पास मैटर करती है and how we can have actually have an idea कि कैसे हम एज को डिस्ट्रीब्यूट करके और डिफरेंट जगहों पे देख, देख सकते हैं कि कैसे टी टेस्ट और डिफरेंट किस्म के क्लासेस ऑफ टेस्ट जो है इस पे लगनी है। क्यों? क्योंकि हमने जब पिछले लेक्चर में देखा था कि अगर डेटा नॉर्मल है तो हम यहाँ पे ये वाले टेस्ट लगा सकते हैं, ऊपर वाले, ठीक है, ये वाले, और जब डेटा नॉर्मल नहीं है तो अल्टरनेट ये वाले टेस्ट हैं। क्योंकि काई स्क्वायर्ड में कोई भी हमें मसला नहीं था तो हमने दोनों में लगा लिया। तो अब हमने पैरामेट्रिक टेस्ट के अंदर one sample T test, two sample T test and ANOVA देखना है। ये तीन टेस्ट हम आने वाले लेक्चर में देखेंगे एंड हम फिर कोरिलेशन टेस्ट देखेंगे, राइट जी। पी वैल्यू की समझ आ गई आपको? Okay, that's good.